हरे कृष्णा। तो इस रविवार मॉर्निंग प्रोग्राम में आप सबका हार्दिक स्वागत। और <clears throat> हस्तिनापुर में सुखदेव गोस्वामी जिस सभा में यह भागवत कथा सुना रहे हैं, परीक्षित महाराज गंगा के तट पर किस दिशा में मुख करके बैठे थे, उत्तर या दक्षिण की दिशा में पता नहीं, उत्तर दिशा के मुख में बैठे थे। जब आपने फोटो देखा है सुखदेव गोस्वामी कथा सुना रहे हैं, तो उनकी सुनने की इतनी बड़ी लालसा है परीक्षित महाराज की इस कथा, भागवत कथा को सुनने के लिए। तो आचार्यों ने और विद्वानों ने ऐसा कहा है कि इसका वर्णन थोड़ा संकेत दिया है कि इसकी महत्ता कितनी है। श्रीमद् भागवत कथा को सुनने के लिए हमें कितना तत्पर होना चाहिए। ऐसा कहा गया है कि सौ काम छोड़कर मनुष्य को स्नान करना चाहिए और हजार काम छोड़कर समय पर भोजन करना चाहिए और लाख काम छोड़कर उसे क्या करना चाहिए, भगवान का भजन करना चाहिए, माला जपना चाहिए और करोड़ों काम छोड़कर भगवान की कथा सुननी चाहिए। अब इसे पता चला कितना महत्वपूर्ण है भगवान की कथा। करोड़ों काम को साइड किया जा सकता है भगवान की कथा सुनने के लिए। परीक्षित महाराज चक्रवर्ती सम्राट थे और जन्म से ही भक्त हैं, भक्तों के वंश में पैदा हुए हैं, उनके पूर्वज सब कृष्ण के अनन्य भक्त हैं। फिर भी इस उदाहरण से यह स्थापित होता है कि श्रीमद् भागवतम की जो कथा है वह मनुष्य जीवन के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। सौ नहीं, हजार नहीं, लाख नहीं, करोड़ों कामों को छोड़ करके भी हमको भागवत के श्रवण के लिए तत्पर होना चाहिए। तो इस दृष्टिकोण से देखा जाए तो भौतिक जगत में जो भी कार्य हमारे हैं वे सब भगवान की भक्ति के बिना वास्तव में, एक तो एक दिन हम लोग सुन रहे थे, जगन हमको क्लास में बोल रहे थे, ब्रह्मा जी और नारद जी के संवाद चल रहा था, तो बताया कि दो तीन दिन पहले की बात है, इस भौतिक जगत का निर्माण ब्रह्मा जी ने जब सेकेंडरी क्रिएशन के रूप में किया है तो इसमें अज्ञानता वाला तत्व तो पहले है। इसीलिए हम बोलते हैं ना, ओम अज्ञान तिमिरांधस्य। गुरु जी से हम पहली प्रार्थना क्या करते हैं कि हमें इस अज्ञान रूपी अंधकार से बाहर निकालिए। अज्ञानता के अंदर रह करके भी हम जितना भी काम करेंगे वह सब अज्ञानता को ही बढ़ाएगा, अंधकार को ही बढ़ाएगा। हालांकि पांच प्रकार की अज्ञानता बताई गई है, पांच प्रकार के इग्नोरेंस के बताए गए हैं। तो इसी संदर्भ में इस कथा के महत्व को मैं कहना चाहता हूं कि कितना इंपॉर्टेंट है, फिर हम आज के श्लोक पर आएंगे।
भूमिका में हमने आपको बताया कि किस तरह से बिना अन्न और जल ग्रहण किए सात दिन तक परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी के श्रीमुख से इस हरि कथा का आस्वादन करते रहे। और वास्तव में जीवात्मा के लिए एकमात्र जो वर्ण करने योग्य है, जो अपनाने योग्य है, वह यही है। आत्मा के लिए असली भोजन यही है। बाकी जो हम भोजन प्रसाद रूप में करते हैं वो दिव्य स्तर पर है, शरीर के लिए उसका महत्व है, लेकिन आत्मा के लिए जो वास्तविक फूड है, वास्तविक भोजन है, वह भगवान के नाम की चर्चा ही है। और भगवान के महानता को कितना हम समझ पाते हैं, कितना अनुभूत कर पाते हैं, वह हमारे ऊपर निर्भर है। तो एक बार जब नरसिंह भगवान प्रहलाद महाराज के समक्ष प्रकट हुए तो प्रहलाद महाराज ने स्तुति में कहा कि हे प्रभु, मैं इस आपके इस भयानक रूप को देखकर मैं भयभीत नहीं हूँ। आधा शेर आधा मनुष्य, इसको देखकर मुझे डर नहीं लगता। मुझे एक चीज़ से डर लगता है, इस भौतिक जगत से मुझे डर लगता है। भौतिक जगत की जो नेचर है, इसका जो स्वभाव है, वो बड़ा भयानक है, वो बड़ा डरावना है। तो आप समझिए कि प्रहलाद महाराज एक महाजन है। जितने महाजनों ने हमें शिक्षा दी है, भगवान शिव महाजन है, नारद जी महाजन है, ब्रह्मा जी महाजन है, तो पूरे भागवत में महाजनों के उद्गार, उनके स्टेटमेंट, उनके विचार, भगवान के प्रति भक्तों भक्ति क्या है और इस भौतिक जगत के प्रति उनके विचारों को हम देखें, तब हमको पता चलता है कि हम कितना लापरवाही कर रहे हैं, राइट। ये सारे महाजन कह रहे हैं कि प्रभु, आपकी जो मायावी शक्ति से बना हुआ है भौतिक जगत है, यह बहुत खतरनाक है, दुर्लंघ है, इसको पार करना बहुत कठिन है। और उन सब ने भगवान से प्रार्थना किया। प्रहलाद महाराज कह रहे हैं कि मुझे आपके इस भयानक रूप से डर नहीं लगता, मुझे इस भौतिक जगत के स्वभाव से डर लगता है। इसका स्वभाव क्या है? डरावना है, भयानक है। किस अर्थ में भयानक है उसको समझ लेते हैं। कभी ऐसी गलती से मत समझ लेना कि ये शास्त्र हमको हमेशा डराने की कोशिश करते हैं और हमेशा किसी न किसी तरह भगवान की ओर डाइवर्ट करने की कोशिश करते हैं। बात ऐसी नहीं है। ये हमारे सच्चे हितैषी हैं, ब्रह्मा जी से लेकर के प्रभुपाद तक। ये हमको क्यों डराएंगे, राइट? ऑलरेडी हम इतना डरे हुए हैं और क्या डराएंगे वो, है कि नहीं है? तो कई बार लोग इतना सुनते हैं ना तो भक्ति करने के लिए उन्मुख नहीं होते, अरे ठीक है, इतना हमसे नहीं होगा, भगवान ने इतना नियम बता दिया है, डर डर के काम करेंगे तो जिएंगे कैसे, तो, तो जीना हराम हो जाएगा, ऐसा भी बोलते हैं। पर बात ऐसी नहीं है। इस भय को समाप्त करने के लिए ही भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद का नाम है अभय चरणारविंद। अभय देते हैं, भजौ रे मन श्री नंद नंदन अभय चरणारविंद। वास्तव में जीव भगवान से जितना कम परिचित होगा, जितना कम उनके बारे में जानेगा, वह उतना ही डरा हुआ मनुष्य होगा। आप देखिए, ये सारे जितने बड़े बड़े असुर थे, ये सब विष्णु से डरते थे।
भगवान के भक्तों से भी डरते थे, लेकिन कहीं न कहीं ये भगवान के भक्तों से टकराए हैं, पंगा लिए हैं, तब भगवान को आना पड़ा है। ये हिरण्यकश्यप अगर प्रहलाद महाराज से झगड़ा नहीं किया होता, इतना बैर नहीं किया होता, तो क्यों आते प्रहलाद, राइट? भगवान के आने का कई सारे कारण होते हैं। भगवान कहते हैं कि सत्यम विधातुम निजभृत्य भाषितुम, मैं अपने भक्तों के वचन को सिद्ध करने के लिए अवतरित होता हूँ। लेकिन फाइनली प्रहलाद महाराज ने ऐसी कंडीशन पैदा किया कि भगवान को आना पड़ा। तो भौतिक जगत के स्वभाव के बारे में बात कर रहे थे कि यह किस अर्थ में डरावना है। प्रहलाद महाराज के वचन सुनिए आप। प्रहलाद महाराज कह रहे हैं कि इस संसार में जो कुछ हमें प्राप्त है वह अस्थाई नहीं है, नंबर वन। जो हम चाहते हैं वह टिकता नहीं है और जो नहीं चाहते वो टपक जाते रहते हैं। हमारे जीवन में ही होता है ना, जो हम चाहते हैं वह हमारे जीवन में आता नहीं है, अगर आता भी है तो टिकता नहीं है, और जो नहीं चाहते हैं वह आ टपकता है और रुक भी जाता है, टिक जाता है, राइट। यह इस वजह से प्रहलाद महाराज उदाहरण दे रहे हैं, भागवतम में है। तो कह रहे हैं कि जैसे मान लीजिए एक संसार में हमें बहुत प्रिय माता पिता होते हैं, राइट, बच्चों के सबके बहुत स्नेही होते हैं, लेकिन माता पिता का साथ, उनका सौहार्द, उनका स्नेह हमेशा नहीं बना रह सकता जीवन में। जैसे आप बड़े होंगे या तो वो छोड़ देंगे या तो आप छोड़ देंगे या परिस्थितियां आपको अलग करवा ही देंगी, राइट। आप पूरा जीवन अपने माता पिता के सानिध्य में रह करके वो सुख नहीं प्राप्त कर सकते। तो यह इस जगत का स्वभाव है। उसी प्रकार से जो नहीं चाहते हैं वो आ ही जाता है, जैसे मृत्यु, रोग और बुढ़ापा, ये सारी चीजें न चाहते हुए भी हमारे जीवन में अननेसेसरी, अनइनवाइटेड है, थोप दी जाती हैं। अंग्रेजी में इसको कहा गया है कंपेल्ड, इसको मजबूरी हमारे ऊपर एकदम जबरदस्ती थोप दी जाती है। और प्रहलाद महाराज ने एक उदाहरण दिया कि जैसे मान लीजिए कि संसार में कितना भी कोई योग्य माता पिता हो, कितना भी क्वालिफाइड हो, कितना भी अपने बच्चे का ध्यान रखने वाला हो, लेकिन जब उसके ऊपर वास्तविक संकट आता है तो काम नहीं कर सकते, राइट। जैसे वो कितने भी बड़े डॉक्टर हों या कितना भी पैसा हो उनके पास, लेकिन वास्तविक जब संकट है उसको नहीं हर सकता उसको। तो भगवान ही एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो जीवों के वास्तविक पिता हैं, वास्तविक सुहृद हैं। यह काम सिर्फ भगवान के अलावा नहीं कर सकता। तो ये जो महाजन हैं या भगवान के जितने भक्त हैं, इन लोगों ने जब भगवान से इनका साक्षात्कार हुआ, direct eye to eye contact हुआ, तीनों भगवान ने कई बार पूछा कि वर मांग लीजिए, तो कई भक्तों ने ठुकरा दिया है, बोला प्रभु फिर फंसाने वाला काम मत करो, ऑलरेडी फंसे, हमने पता है वर का क्या महत्व है। ब्रह्मत्व, इंद्रत्व, अमरत्व, ये सब कोई ठिकाने वाली चीज नहीं है, राइट। इनका कोई ठिकाना है क्या? एक बात है। दूसरी बात, भौतिक जगत में हम जब सुखी होने के लिए सुख का उपाय करते हैं तो क्या होता है पता है?
जिस समस्या के निवारण के लिए हम कदम उठाते हैं तो वह निवारण समस्या से ज्यादा खतरनाक हो जाता है। अनुभव है कि नहीं है? कोई एक समस्या है जिसको हटाने के लिए, दूर करने के लिए हमने एक उपाय ढूंढा और वह उपाय बाद में जितनी जो ओरिजिनल समस्या थी उससे कई गुना ज़्यादा खतरनाक होती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे शरीर में कोई प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर दवाइयाँ देता है, राइट? उस दवा को रिएक्शन को ख़त्म करने के लिए दो और देता है, बोला है इसका जो गलत परिणाम होगा उसको हटाने के लिए दो और खाओ। देता है कि नहीं देता है? तो इस भौतिक जगत की समस्या ही है। तो भौतिक जगत में सुख पाने का प्रयास करना या योजना बनाना, यहाँ पर सेटल होने का प्रयास करना, वास्तव में यह हमारी सिर्फ अज्ञानता के कारण है। इतने बड़े-बड़े राजर्षियों ने साम्राज्य का त्याग किया। जैसे परीक्षित महाराज को जब पता चला कि आपकी मृत्यु होगी सात दिन के अंदर, राइट, उनको यह श्राप मिला था और यह श्राप उनके लिए वरदान साबित हुआ। हालांकि भगवान की बड़े योजना का एक हिस्सा है, मास्टर प्लान का एक हिस्सा है। अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो भागवतम नहीं आती। लेकिन सुखदेव गोस्वामी कह रहे हैं कि आपके वंश में ऐसे ही बड़े-बड़े राजा हुए हैं, इसके पहले भी तमाम पृथ्वी पर चक्रवर्ती सम्राट हुए हैं, जिन्होंने समय के पूर्व इस पृथ्वी का त्याग किया है और सबने एक ही उदाहरण स्थापित किया है कि भगवान का भजन किया है, भगवान के चरणों के अभिलाषी हुए हैं और समय से पहले उन्होंने एग्जाम्पल स्थापित किया है। यह राजर्षियों का इतिहास बताता है। और आजकल के नेताओं का इतिहास आप देख ही रहे हो, अंतिम समय तक कुर्सी छोड़ते नहीं है। लोग अखबारों में सौ गालियां देते हैं फिर भी नहीं छोड़ते, राइट? घर वाले, परिवार वाले, उनका शरीर भी साथ नहीं देता, दो उनको चाहिए संभाल के चलाने के लिए, फिर भी उनको पद से इतना आसक्ति है। तो यह अंतर है आजकल के नेताओं में और उन राजर्षियों के उदाहरण में। राजर्षियों का उदाहरण हमेशा से ही हमें भगवान की ओर ही प्रेरित करता है। जबकि यह देखा जाए, ऐसा नहीं है कि आप आज का मनुष्य तर्क नहीं कर सकता, नहीं नहीं वो तो राजा थे, उनके पास पृथ्वी थी, सब कुछ था, उनको भोग की कहाँ कमी थी, कहीं न कहीं उनके जीवन में कुछ समस्या आई होगी, इसलिए उन्होंने वैराग्य लेकर के भगवान की भक्ति का चुनाव किया, वर्ण किया। बात ऐसी नहीं है, वे हमसे और आपसे कई गुना ज्यादा क्वालिफाइड थे, उनके पास किसी चीज का अभाव नहीं था। आपने सुना है ना रामचरितमानस में, जब मनु और शतरूपा ये तपस्या कर रहे थे भगवान को पाने के लिए, तो उसमें गोस्वामी तुलसीदास लिखते हैं कि बरबस राज सुतहि तब दीन्हा, नारी समेत गमन बन कीन्हा। जबरदस्ती अपने पुत्र, कौन है उनका पुत्र? प्रियव्रत महाराज और उत्तानपाद, इन दोनों को राज्य सौंपा। प्रियव्रत महाराज नहीं ले रहे थे, ब्रह्मा जी आके समझाए कि बेटा राज करो, पिताजी को छोड़ो, जाओ इनको भजन करने दो, राइट। बरबस राज सुतहि, अपने पुत्र को जबरदस्ती राज्य दिया और नारी समेत गमन बन कीन्हा, अपने पत्नी के साथ वन में जाकर तपस्या करने लगे। तो यह एक शुरुआती उदाहरण है, इसके बाद भी कई सारे उदाहरण हैं।
तीन सारे उदाहरणों को देख करके हमें एक मनुष्य के रूप में, एक जागरूक नागरिक के रूप में क्या इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए। कम से कम सैद्धांतिक रूप से हमें इतना मान लेना चाहिए कि इस भागवतम की शिक्षाएं हमें यह बता रही हैं कि इस भौतिक जगत में सुखी होने की बहुत योजना मत बनाओ, क्योंकि प्रहलाद महाराज की शिक्षा यह है, यह हिरण्यकशिपु से बात कर रहे हैं शायद, उस संदर्भ में बताया है कि मनुष्य के जीवन में जितना सुख प्रारब्ध में लिखा है उतना आकर ही रहेगा। जैसे बिना दुख बुलाए आता है वैसे बिना सुख भी बुलाए आएगा। दुख के लिए कोई प्रयास करता है क्या? हमें से कोई कभी मेहनत किया है क्या कि दो चार दिन हॉस्पिटल में रह के आए? हाँ? या कभी नहीं चाहते कि बच्चा दस बारह साल का हो गया अब एक दो दिन इसको हॉस्पिटल में रहना चाहिए, ऐसा नहीं रहते। लेकिन दुख जो है बिना बुलाए आ जाता है, उसी तरह से जैसे सुख बिना बुलाए आता है, राइट। तो सुख और दुख का जो कंसेप्ट है, जो चक्कर है इस दुनिया में, वह बहुत भ्रामक है। लेकिन अल्प ज्ञान के कारण आज के श्लोक में हम देख रहे हैं कि जिस तरह से सूत गोस्वामी शौनक आदि ऋषियों को बता रहे हैं नैमिषारण्य में, हालांकि अवतारों की लिस्ट में भगवान के गुणों का वर्णन किया जा रहा है। सूत गोस्वामी भगवान के गुणों को गा रहे हैं कि भगवान के गुण कितने दिव्य हैं, कितने अलौकिक हैं और कितने अद्भुत हैं। हम उनको न जानने के कारण ही इस संसार में संघर्ष करते रहते हैं, चक्की में पिसते रहते हैं। आपने सुना है ना चक्की में पिसना? आपने चक्की देखा है? हुँ? उसमें दो दो होते हैं, दो दो पार्ट होते हैं ना पत्थर के। एक बार बनारस में एक बार कबीरदास नाम सुना आपने? कबीरदास जी एक बार चक्की को पिसते हुए देखे तो बोलते कि आ, कबीरदास रोने लगे देख करके। दो पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई। गेहूं डालते हैं ना, दो चक्की के बीच में कोई साबुत नहीं बचता है। ऐसा देखकर कबीरदास रोने लगे। तो उनकी पत्नी थी, तो उसने कहा नहीं कबीर रो मत, इसमें एक बात और भी है। देखो कुछ दाने ऐसे हैं ना जो बीच के कीली है ना, बीच में धुरी होती है ना, उसके आसपास जो है बच गया है, उसका कुछ नहीं बिगड़ा है। इसका अर्थ समझते हैं महात्मा लोग क्या निकालते हैं कि जो जीवात्माएं इस भगवान की सृष्टि की जो धुरी है, सृष्टि का जो सेंटर है, जिन्होंने पूरी दुनिया बनाई है, अगर उनके आसपास रहेगा, उनके चरणों का आश्रय लेगा तो चक्की पिसने से बच जाएगा। बराबर। ये चक्की क्या है पता है? ये दिन और रात है, एक दिन है और दूसरा। अब बताओ इस दिन रात में कोई पिस रहा है कि नहीं? सब पिस रहे हैं, पिस रहे हैं ना। हाँ, हम लोग बचे हुए हैं <laughs> क्योंकि हम लोगों ने वो चक जो बीच में धुरी है ना उसके से आसपास रहे हैं। अब यहाँ कौन पीस रहा है? आराम से कथा सुन रहे हैं, बाद में प्रसाद तो मिलना तय है। <laughs> कौन बाहर वाले पिस रहे होंगे, राइट। जो लोग भगवान के नजदीक नहीं आएंगे वो पिस जाएंगे, और पिसना तय है, दिन रात पिसते रहते हैं।
इसी तरह से Srimad Bhagavatam में एक जगह वर्णन आता है कि जब सूर्य उदय होते हैं तो हमारे जीवन से एक दिन ले जाते हैं, कम कर देते हैं, एक एक क्षण कम कर देते हैं। लेकिन भक्तों के जीवन में ऐसा नहीं होता। जो लोग भगवान की कथा सुन रहे हैं ना, वास्तव में उनका जीवन बढ़ रहा है। हम लोगों का जीवन बढ़ रहा है, घट नहीं रहा है। जो नहीं सुन रहे उनका घट रहा है। क्योंकि परीक्षित महाराज जब सात दिन के अंदर सुने तो वह सात दिन सिर्फ उनके लिए सात दिन नहीं था। वह गीता में भगवान कहते हैं स्वल्पम अप्यस्य धर्म से त्रायते महतो भयात्। थोड़ा सा भी अगर भगवान की भक्ति में प्रगति हो जाए तो हमें बहुत बड़े भय से बचा लेगी। अब ये प्रश्न उठता है कि सबसे बड़ा भय क्या है संसार में? आपको पता है इन बड़े बड़े महान भागवतों ने, आचार्यों ने, प्रहलाद महाराज ने, ब्रह्मा जी ने, या जितने भी वैष्णव आचार्य हुए हैं, इन्होंने किस बात से इनको डर लगता था पता है? कि पुनः भौतिक जगत में भौतिक शरीर धारण करना यह बहुत खतरनाक है। क्यों पता है? इसके पीछे भी एक इंटरेस्टिंग सुनाते हैं आपको स्टोरी, क्योंकि आप लोगों को स्टोरी सुनना ज्यादा अच्छा लगता है। <laughs> बहुत सिद्धांत बात बोलेंगे सो जाएंगे आप। <laughs> सिद्धांत थोड़ा बोरिंग होता है, लेकिन बीच बीच में सिद्धांत भी बोलेंगे, सिर्फ स्टोरी नहीं बोलेंगे। जैसे इस भौतिक संसार के अंदर जीवात्मा जिस शरीर में जाती है या जीवात्मा जो शरीर धारण करता है उसके अनुसार उसको कार्य करना पड़ता है। जैसे आपने प्लेन में ट्रेवल किया है, फ्लाइट में, तो जब आप टिकट लेते हैं तो जो प्लेन की स्पीड होगी वही आपकी भी स्पीड होगी। आप नहीं कह सकते कि हम धीरे चलेंगे, प्लेन के बाहर नहीं जा सकते। प्लेन के हिसाब आपकी स्पीड वही है जो प्लेन की स्पीड है, राइट? एक दृष्टि से देखा जाए तो चूंकि आप प्लेन में बैठे हैं, उसके अंदर हैं, अब आप मजबूर हैं, आप कुछ नहीं कर सकते, आप उसके नियमों से बंधे हुए हैं। उसी तरह से मान लीजिए कि किसी गुण और कर्म के कारण जीवात्मा को कुत्ते का शरीर मिल गया, राइट? तो कुत्ते का शरीर मिलने के कारण भौंकना उसकी मजबूरी है। वो नहीं कह सकता कि हम नहीं भौंकेंगे, वो नहीं कह सकता कि हम फिल्मी गाना गाएंगे, हम हरे कृष्णा जपेंगे, वो नहीं कह सकता, राइट? तो जीवात्मा के एक शरीर के प्रभाव के कारण उसका कार्य निश्चित हो जाता है। शेर के अंदर अगर है कोई जीवात्मा, शेर का शरीर है, तो उस, उसके अनुरूप वो कार्य करेगा वो, राइट? तो यह बड़ा खतरा है, यह बहुत बड़ा भय है। भरत महाराज के शरीर में देखा आपने, जैसे राजर्षि भरत थे, उनको हिरण का शरीर मिल गया, तो हिरण के शरीर में वो जप नहीं कर सकते थे। उनको याद था कि मैं पहले भक्त था, मैं जप करता था, आसक्ति के कारण मैं हिरण के शरीर में, उनको इतना तक याद था। लेकिन सब जीवात्मा के सुलभ नहीं है।
वो हिरण के शरीर में हरे कृष्णा नहीं बोल सकते, ऐसे आ ऐसे करते होंगे, नहीं बोल सकते, हाथ में माला भी नहीं जप कर सकते क्योंकि चार पैर हैं। यह रिस्क है। तो मनुष्य योनि से नीचे खिसक जाना यह बड़ा भय है। त्रायते महतो भयात। एक तो मनुष्य योनि से नीचे खिसक जाना, ऊपर से किसी अन्य देश काल परिस्थिति में फिर वहां से कब प्रोग्रेस होगा, कब आएगा, कब मुक्ति मिलेगी, ये बड़ा खतरा है। इसी खतरे को भगवान ने गीता में संकेत किया है, त्रायते महतो भयात। मेरी थोड़ी सी भी भक्ति उस जीवात्मा को बचा लेगी, पुनः नीचे नहीं जाने देगी उसको। तो इस दृष्टि से अपनी चेतना का स्तर न गिरने पाए, इसको लेकर के बहुत सावधान रहते थे। खासतौर से वैष्णव आचार्य या साधक जितने भी होते हैं, उसी वही वही भाव हमको भी रखना चाहिए। नहीं तो फिर क्या होगा पता है आपको? एक बार जब जीवात्मा का जो कहते हैं ना नेचर, कहते हैं नेचर जानते हो, स्वभाव, स्वभाव उसका एक बार बन जाता है ना तो जल्दी बदलता नहीं। मनुष्यों के स्वभाव में जो है, भक्त बनने के बाद भी उसको बहुत भक्ति का प्रभाव ऐसा है कि वो बदल देगा, उसके बस में नहीं को बदल ले। जैसे पाश्चात्य देश तारिणे श्रील प्रभुपाद जी ने पूरे विश्व में इस भक्ति का चमत्कार दिखा करके, अहेतु की कृपा दिखा करे, महाप्रभु की कृपा है जो हम लोग जप कर पा रहे हैं, नहीं तो हमारी जीवा में ताकत नहीं कि हम हरे कृष्णा जप लें, हमारे नेत्रों में सामर्थ्य नहीं कि हम भगवान का दर्शन कर लें, हमारे अंदर वह जन्मजात स्वभावतः गुण नहीं है कि हम भगवान का प्रसाद ग्रहण कर लें, भागवत कह लें, सुन लें, यह हमारे बस में नहीं है। यह इन कलयुग में जो भी हमें इस मिल रहा है, यह सिर्फ महाप्रभु की कृपा है, महाप्रभु के अनुयायियों की कृपा है, रूप गोस्वामी की कृपा है, प्रभुपाद जी की कृपा है। नहीं तो आप थोड़ा दस साल पहले जाकर देखो कि हम क्या थे और आज क्या हैं। अभी भी कोई गारंटी नहीं है कि नीचे गिरने में हमें कितना देर लगेगी, कोई गारंटी है क्या? आजकल गारंटी बहुत चल रही है <laughs> राइट, उसके को, उसकी कोई गारंटी नहीं। एनीवे राइट, मैं किस पे बात कर रहा था? आ?
जो शरीर मिलेगा उसके अकॉर्डिंग है।
शरीर मिलेगा उसके अकॉर्डिंग हमको कर्म करना पड़ेगा। स्वभाव हमारा जब बन जाता है ना, कहते हैं ना कि स्वभाव, नेचर is second habit. एक बार एक सोने का व्यापारी भक्त बन गया वृंदावन में, ऐसा बताते हैं, भक्त बन गया तो उसको मधुकरी मांग मांग के खाना पड़ता था रोटी, तो रोटी भी तौलता था चौबीस कैरेट के अठारह कैरेट। <laughs> उसकी आदत पड़ गई थी ना, भक्त तो बन गया था लेकिन सोने की आदत उसकी गई नहीं थी, वो तौलता था कितने ग्राम के है। <laughs> तो सोने में भी उसको, रोटी में भी कैरेट देखता था, अठारह कैरेट के, बीस कैरेट के, चौबीस कैरेट, राइट। एक एग्जाम्पल बता रहा हूं। तो स्वभाव को बदलना बहुत कठिन है, राइट।
ऐसे ही एक ऐसे कथा बताते हैं कि कहते हैं हिंदी में कहावत है ना, चोर चोरी से जाता है लेकिन हेरा फेरी से नहीं जाता। हम सारे चोर हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। हमारी जो प्रारब्ध की हमारी जो आदतें हैं वह निश्चित रूप से भक्ति उनको उड़ा देगी हवा में, लेकिन जब आप भक्ति के आश्रय में रहोगे तभी, अदरवाइज कुछ नहीं कर पाएगी। भक्तों के संग में रहकर ही संभव है। भक्तों से आप दूर चले गए, कथा से दूर चले गए, प्रसाद से दूर चले गए, दर्शन से दूर चले गए, तो, तो आप दूर ही हो ना गए। एक बार वो भक्तों की टीम में यात्रा कर रहा था, चोर था लेकिन भक्त बन गया था बाद में, आदत तो नहीं गई थी उसकी। तो फिर जब सारे लोग सो गए तो उसको तो नींद नहीं आ रही थी। ऐसे भक्तों के झोले में देखा ना, किसी ने लोटा रखा रहता है, किसी का कुर्ता रखा, सुबह नहाने के लिए गमछा रखा रहता है। वो रात को उठा तो सोचे क्या चोरी करूं यहाँ पे, तो उसने कुछ नहीं किया, तो उसका कुर्ता उठा के उसके बैग में डाल दिया, <laughs> उसका लोटा उठा के उसके बैग में डाल दिया। सब लोग सुबह उठे, अरे मेरा लोटा नहीं, मेरा धोती नहीं, मेरा। तो बोला भाई चिल्लाओ मत, मैंने किया है। बोला क्यों किया तुमने? बोला देखो मैं पहले चोर था और मेरी आदत गई नहीं है, मैंने चोरी नहीं किया, खाली इसका उठा के उसमें डाल दिया, उसका उठा के उसमें डाल दिया। <laughs> आप समझ रहे हो मेरी बात? तो this is the effect of habit. Nature का जो स्वभाव होता है ना, वो इतना आसानी से नहीं जाता। जो कट्टर आलोचक हैं वो कहते हैं कि गधे को दूध से नहलाओगे तो गाय थोड़ी बन जाएगी, हुँ? लेकिन वह तर्क यहाँ फेल हो जाता है। आइए आज के श्लोक पर चलते हैं। भगवान के गुणों का वर्णन किया जा रहा है। मूकम करोति वाचालम पंगुम लंघयते गिरिम, आपने सुना ही। भगवान जब जिसको चाहे वैसा बना देते हैं, यह उनकी ही कृपा है। हमारे प्रयास से हम सिर्फ भगवान के कृपा को आकर्षित कर सकते हैं, that's all. यहाँ पर पूरे तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी ने लिखा है कि भगवान का जो जन्म है, उनका कर्म है, यहाँ लिखे नामानि रूपाणि मनोवचो भी न च अस्य कश्चिन पुत्रेण धातु। धातु मतलब है सृष्टा का। सृष्टा का अर्थ समझिए कि ओरिजिनली भगवान कृष्ण ही सृष्टा है। उनके स्वभाव का वर्णन जो है नहीं किया जा सकता है या जीवात्मा जान नहीं सकता है। जंतु कुमनीष युति है। मनीष का अर्थ होता है विद्वान और कुमनीष का अर्थ होता है मूर्ख। जैसे आपने सुना मति और कुमति, मति मतलब सुंदर बुद्धि और कुमति मतलब दूषित बुद्धि। यहाँ पर कुमनीष लिखा है। उति है, उति का मतलब है भगवान के कार्यकलाप। वैसे संस्कृत में उति का मतलब होता है बुनाई। बुनाई समझते हैं ना, गुजराती में क्या बोलते हैं इसको? Knitting, knitting, K N I double T I, right, knitting. जैसे कपड़े बुने जाते हैं ना, कपड़े बुनने में दो तरह के होते हैं, एक धागे ऐसे होते हैं फिर ऐसे होते हैं, राइट, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। तो जो कपड़ों में धागे की बुनाई, जैसे मैट पे बैठे हो तो इसमें एक ऐसे भी है एक ऐसे भी है, राइट, इसको उती बोलते हैं। तो पूरे ये भागवतम का एक सब्जेक्ट है उते है।
तो भगवान के जो कार्यकलाप हैं, उन्होंने जो दुनिया बनाई है, भगवान की जो लीलाएं हैं, वे सारे उती जैसे हैं, कपड़े की बुनाई जैसे हैं। कोई भी व्यक्ति उनको समझ नहीं पाता कि हुआ कैसे, हो कैसे रहा है। छोटा सा एग्जाम्पल, आप सुबह जाते हो, भगवान को फूल चढ़ाते हो, मोगरा का फूल देखा आजकल बहुत बढ़िया है, उसमें इतनी सुंदर सुगंध आती कहाँ से, कैसे आती है, अल्पज्ञ व्यक्ति इसकी व्याख्या कर नहीं सकता। इसलिए यहाँ लिखा है, भगवान के नामानि रूपाणि मनोवचो भी है, संतवंतो नटचर्यम इवा अज्ञ। अज्ञ मतलब अज्ञानी। जैसे किसी नाटक में कुछ पात्र होते हैं, उन पात्रों को कुछ भूमिका दी जाती है, उसी तरह से पूरी दुनिया एक नाटक जैसी है और इसमें हमें जो है पात्र की भूमिका दी गई है। लेकिन पात्र यह नहीं समझ पाता कि वह ऐसा क्यों कर रहा है, क्योंकि उसका डायरेक्टर कोई और होता है। अभी सुबह ही हम जब करे तो मेरे मन में एक विचार आया कि वास्तव में इस संसार के जितने भी कार्य हैं वो सब प्रकृति के गुणों द्वारा ही संचालित हैं। प्रकृति क्रियमाणानि गुणै कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढ़ आत्मा कर्ता हम इतमन। यह इतना सैद्धांतिक श्लोक है, इतना फाउंडेशनल श्लोक है कि समझिए कि खाली इतना समझने मात्र से ही आपको समझ आएगा कि यार मैं तो गुणों के वशीभूत हूँ। कोई व्यक्ति सतोगुण के वशीभूत होकर के कार्य कर रहा है, कोई रजोगुण के वशीभूत होकर कार्य कर रहा है, कोई तमोगुण के वशीभूत, लेकिन है सारे गुणों के वशीभूत। और गुणों के वशीभूत होकर रहने वाला जीवात्मा वो क्या सोचता है कि हम करता हम, I am doing it. तो क्या यह भावना सबके ऊपर नहीं? सबके ऊपर है। इन तीनों गुणों से मुक्त होकर के जो कार्य करता है वह भगवान को थोड़ा थोड़ा जान पाता है और समझ पाता है। इसी गुणों की बात कर के लेकर के भगवान कृष्ण ने एक जगह सातवें अध्याय में संकेत किया। कहां पर? प्रकृ-, दैवी हेसा गुणमयी मम माया दुरत्यया। भगवान कह रहे हैं कि मेरी माया जो है गुणमयी है, ये पूरा भौतिक जगत गुण युक्त है, त्रिगुणात्मक है, इसमें इसको पार पाना बहुत कठिन है। जब भगवान ही कह रहे हैं कि बच्चा इसको पार पाना बहुत कठिन है, दुर्लंघ है, इस कोई भी पार नहीं कर सकता, एक ही रास्ता है क्या? मामेव ये प्रपद्यन्ते, जो मेरी शरण में आता है। प्रपद्यन्ते मतलब समझते हो क्या है? शरण में जाने का अर्थ क्या है? अर्जुन भी शरण में गए थे ना दूसरे अध्याय में। अर्जुन ने भगवान से क्या कहा था? शिष्यस्ते हम त्वाम साधि माम प्रपन्नम। वहां प्रपन्नम कहा है, उधर भगवान ने अठारहवें अध्याय में शरणागति बोली है। ये प्रपन्नम में शरणागति में थोड़ा अंतर समझा देते हैं आपको। प्रपन्नम का अर्थ होता है जैसे दुखों से पीड़ित होकर के, अज्ञानता से ग्रसित होकर के और भय देख करके, जैसे बच्चा आपकी गोद में आ जाए और डर के मारे छिपने लगे, वो प्रपन्नम है, और आप उसको आलिंगन करके बचा लो, वह शरणागति का रक्षा है। कुछ ऐसा भाव है। अर्जुन का दिमाग काम नहीं कर रहा था, किंग कर्तव्य में विमूढ़ हो गए थे, राइट, बिल्कुल घबरा गए थे, सारा तर्क दे करके, सारी प्लानिंग समझ करके आए थे, बहुत तैयारी के साथ लड़ने के लिए आए थे, वहां जाकर उनकी हालत खराब हो गई।
फिर उन्होंने कहा है भगवान से कि किंग कर्तव्य विमूढ़, क्या मैं करूं, मैं मेरी मेरा बुद्धि काम नहीं कर रही है। शिष्यस्ते अहम, मैं आपका शिष्य हूं, साधी माम प्रपन्न, मुझे शिक्षा दीजिए क्योंकि मैं आपका शरणागत हूं। शरणागत मतलब समझिए कि जैसे उनका पांव पकड़ लेना, ऐसे दोनों हाथ से पांव पकड़ लेना और कातर भाव में, करुण भाव में रिक्वेस्ट करना कि प्लीज गाइड मी, मुझे रास्ता बताओ, शिक्षा बताओ। तो जब ऐसी हालत हो, ऐसी स्थिति हो संसार में, हमारी ऐसी हालत हो कि हम वास्तव में कुछ नहीं समझ पा रहे हैं, कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसका हम शरण ले सके, जैसे अर्जुन भगवान की शरण ले रहे हैं, तब भगवान ने गीता का उपदेश उनको सुनाया और तब जाके उनका मोह दूर हुआ, अज्ञान दूर हुआ, संशय दूर हुआ। और फिर भगवान ने अंत में उनको आशीर्वाद क्या दिया? आशीर्वाद के रूप में भगवान ने उपदेश भी दिया हमको, सारे जीवात्माओं के लिए, लेकिन अर्जुन के लिए आशीर्वाद कर रहे हैं कि हे अर्जुन, जो कोई भी सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, कोई भी जीवात्मा सभी धर्मों का परित्याग करके एकमात्र मेरी शरण में आएगा, उसके लिए मैं क्या करूंगा? नेक्स्ट लाइन क्या है? सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि, मैं उसके सारे पापों को माफ कर दूंगा। इसमें डरने की कोई आवश्यकता नहीं, भगवान का वचन है, उनकी गारंटी है। तो शरणागत का मतलब जैसे भगवान का उसके ऊपर मैं आशीर्वाद रखता हूं, जैसे उसके ऊपर पैर रख देना अपना, यह है इस तरह से। मैं किस बात पे यहां पहुंच गया था? हाँ, प्रपन्नम शरणागति नहीं, उसके उसके पहले क्या था? लिंक कट गया। उसी पे बोल रहा था ना कि भगवान संसार में जो भगवान के कार्य हैं वो सब कपड़े की बुनाई तरह हैं, इतने सारे एक्टिविटीज हैं, हम उनको समझ नहीं सकते। भगवान ही अगर हमारे ऊपर कृपा करके हमको समझाने का प्रयास करें, बस उतना ही हमारा सौभाग्य है। बाकी हम किसी चीज का पोस्टमार्टम नहीं करके जान नहीं सकते एग्जैक्टली है क्या है, वस्तुतः क्या है। हम सूर्य और चंद्रमा डेली देखते हैं, लेकिन वास्तव में हम समझ नहीं सकते कि है क्या है। लेकिन शास्त्र भगवान बताते हैं कि मेरा ही रूप है, विराट रूप है, कुछ हद तक बताया है, गीता में बताया, भागवतम बताया। तो आज के श्लोक में भगवान सुखदेव सूत गोस्वामी कह रहे हैं कि न चास्य कश्चिन पुत्रेण धातु कश्चिन निपुणेन, कोई कितना भी निपुण हो, कोई कितना भी एक्सपर्ट हो, अस्य इस भगवान का कश्चिन कोई भी मनुष्य अवैति जान सकता है, नहीं जान सकता है। जंतु जीव बता रहे हैं आप, जीव नहीं जान सकता है। वास्तव में जंतु, हम सारे जंतु ही हैं। और कुमनीष उति, और जो कुबुद्धि वाले हैं वे भगवान की इस जटिल रचना को कैसे समझ सकते हैं? नहीं समझ सकते हैं। जैसे प्रभुपाद जी अक्सर वैज्ञानिकों को चुनौती देते थे, क्या लाइफ कम्स फ्रॉम लाइफ पर कुछ पुस्तक पढ़ा है आप लोगों ने? जीवन का स्रोत जीवन। यह ध्यान रखिए कि प्रभुपाद का एक एक पुस्तक एक वैदिक ग्रंथ है। खाली एक एक पुस्तक को पढ़ने मात्र से ही हम निष्कर्ष पे पहुंच जाएंगे और भगवान का जो ग्रेटनेस है, भगवान की जो महानता है, उसको स्वीकार करने में हम नतमस्तक हो जाएंगे। अक्सर प्रभुपाद अपने शिष्यों को मॉर्निंग वॉक पे ले जाते थे और बताते थे कि देखो ऐसा है, एक बार एक पेड़ सूख गया था, उस पेड़ सूख गया था तो प्रभुपाद बताते थे बताओ इस पेड़ के अंदर क्या कमी है कि सूख गया है। तो किसी शिष्य, कोई वैज्ञानिक शिष्य था, तो बोला कि इसके अंदर कुछ केमिकल गायब हो गया इसलिए सूख गया है। तो प्रभुपाद बोलते केमिकल मार्केट से लाओ, फिर से इंजेक्शन दे दो, हरा हो जाए। नहीं हो सकता। तो आत्मा की उपस्थिति जो है वह जीव को चेतन रखती है। तो आत्मा के तत्व पर प्रभुपाद जी ने कई एंगल से संसार को शिक्षा देने का प्रयास किया है। ध्यान रखिएगा, हम सभी संसार में एक एक शरीर में दूसरे शरीर में बदलती हुई जीवात्मा ही तो हैं। तो यह भक्तों का एक बड़ा गुण होता है कि अपने आराध्य का, अपने इष्ट देव का दर्शन वह प्रायः सभी प्राणियों में करते हैं। गीता में भगवान इसका संकेत करते हैं, क्या? पंडिता समदर्शिनः विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गवि हस्तिनः। गाय, विद्या विनय से युक्त ब्राह्मण, हाथी, चींटी, इन सब के अंदर वही परमात्मा तो है। अगर ऐसी दृष्टि हम डेवलप नहीं कर पाते हैं तो ध्यान रखिए कि हम कृष्ण भावनामृत के मार्ग पर अग्रसर नहीं हो पा रहे हैं। तो भगवान का दर्शन और भगवान का इंटरफियर हर जगह करना, हर जीव के अंदर करना, हर कार्य में करना और उसको सोच करके भगवान की महानता की अनुभूति करना और फिर उनके प्रति श्रद्धा भाव उत्पन्न करना, यह हमें भगवान के नजदीक में रखेगा। अन्यथा यहाँ पर कह रहे हैं भगवान सूत गोस्वामी कह रहे हैं कि न चास कश्चिन निपुणे न धातु, उस सृष्टा का कोई भी कितना निपुण हो उसका वर्णन नहीं कर सकता। जंतु कुमनीषः, यह मूर्ख अज्ञानी अल्पज्ञ जीव उति भगवान की सृष्टि को कोई नहीं समझ सकता है। फिर नामानि रूपाणि मनोवचो भी, फिर भगवान के नाम रूप और उनके हम्म, मानसिक तर्क वाणी द्वारा व्यक्त करते हुए एक पूरे अनुवाद ही पढ़ते हैं। अल्पज्ञ मनुष्य अपने अल्प ज्ञान के कारण श्री भगवान के रूपों, नामों तथा कर्मों की दिव्य प्रकृति को नहीं जान सकते, क्योंकि वे तो किसी नाटक में एक पात्र की तरह कार्य कर रहे होते हैं। यह नाटक वाला एक उदाहरण कुंती महारानी ने भी दिया है अपनी स्तुति में। कह रहे हैं कि भगवान आप तो जैसे नाटक में क्या होता है, पात्र बदल जाता है, राइट, लेकिन व्यक्ति अलग रहता है। कुंती महारानी की स्तुति याद है किसी को? एक दो श्लोक में पहला क्या है, खोलिए। नटो नाट्य धरो यथा, राइट, कुंती महारानी की स्तुति में उसमें कुंती महारानी कह रहे हैं कि हे प्रभु, दुनिया कहती है कि आप मेरे भतीजे हैं, ऐसे हैं वैसे हैं, लेकिन आप तो जैसे एक अभिनेता भेष बदल करके नाटक करता है। क्या है श्लोक पढ़िए। माया जवनिका छन्नम हाँ, न लक्ष्य से मूढ़ दृशा नटो नाट्य धरो यथा।
न लक्ष्य से मूढ़दृशा नटो नाट्य
कुंती महारानी कह रहे हैं कि जो मूढ़ दृशा है, जो मूर्ख दृष्टि रखने वाला जीव है, वो आपको देख नहीं पाता, उसके आंखों पर माया का पर्दा रहता है, वह और फिर क्या है पहला माया जवनिका क्षण, आप माया के पर्दे द्वारा ढके हैं, प्रच्छन्न हैं।
माया
न लक्ष्य से मूढ़ दृशा, मूढ़ दृष्टि वाला मनुष्य देख नहीं पाता, जबकि कुंती महारानी फेस टू फेस देख रही है, वो मूर्ख नहीं है, वो भगवान को पहचान रही है, उनके गुण को जानती हैं। फिर आगे क्या है,
अज्ञादोक्षजम अव्यय
अज्ञात अक्षजो अव्ययम, आप जो हैं अक्षज हैं, इंद्रियों से परे हैं, आपकी प्रकृति दिव्य है। और न लक्ष्य से नटो नाट्य धरो यथा, यथा मतलब जैसे, जैसे एक नाटक में एक जो नट होता है, जो भूमिका निभाने वाला होता है, वह नाट भेष बदल करके नाटक में नहीं पहचान में आता, उसी तरह से प्रभु आप भी नहीं पहचान में आते।
न लक्ष्य से मूढ़दृशा नटो नाट्य।
फिर आगे कह रहे हैं कि भक्ति योग विधानार्थम, हे प्रभु आप भक्ति और योग के विधान के लिए यहाँ प्रकट होते हैं। और तथा परमहंसा नाम मुनि नाम अमलात्मा नाम, परमहंसों ने, मुनियों ने और शुद्ध आत्माओं ने आपका भजन किया है। फिर लास्ट में करें कथम पश्यम ही स्त्री है, मैं स्त्री होकर आपको कैसे जान सकती हूँ। कमाल हो गया, राइट। ऊपर सारी बात बता दिया और लास्ट में कह रहे हैं कि मैं स्त्री होकर कैसे जान सकती हूँ आपको। एक कुंती महारानी की देखिए स्तुति कितनी सुंदरता है। कथम पश्यम ही स्त्री है, मैं स्त्री होकर आपकी, आपकी विशेषता को कैसे जान सकती हूँ, जबकि ऊपर सारी बात बता रही है। भक्ति योग विधानार्थम अमलाम मुनिनाम परमहंसा नाम, तो यह भक्तों की दृष्टि है। एक बात और लास्ट में कहना चाहूंगा ये कि भक्ति में जो जितने ही आगे बढ़े होते हैं ना, उनको उतना ही लगता है कि मैं कुछ नहीं जानता हूँ, और जो जितना कम जानते हैं उनको लगता है कि मैं बहुत जानता हूँ। यह बड़ा फर्क है इस दुनिया में। हम में से किसी को यह कभी अभिमान हो सकता है कि मैं तो बहुत जान गया हूँ, कब से कितने साल से मैं माला जप रहा हूँ, कितना कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, वास्तव में हमारे अहंकार को बढ़ाए गए। जब हम इन बड़े-बड़े महात्माओं का चरित्र सुनते हैं, वे लोग कहते हैं कि वाह ये तो कुछ भी नहीं हुआ, उनको फील, ठीक उल्टा फील होता है। जैसे आप इन सब उदाहरणों में देख रहे हैं, न चास कश्चिन्न निपुणेन धातु रवैति जंतु को मनीष उति नामानि रूपाणि मनोवचुभि संतवंतो नटचर्याम इव अज्ञः। वास्तव में भगवान को कंप्लीटली वर्णन किया जाना संभव नहीं है। कोई भी नहीं जान सकता कि भगवान कब किस रूप में, जैसे भगवान के अवतारों की बात चल रही थी, एक छोटा सा पांच मिनट चर्चा करके खत्म कर देते हैं, रामायण पर ले चलते हैं आपको। भगवान किस कारण से अवतार लेते हैं यह कोई एक फिक्स रीजन नहीं है। कई बार ये तो गीता में भगवान बताया है परित्राणाय साधुना विनाशाय च दुष्कृता में मोटी मोटी बात है, लेकिन उनका एक्चुअल रीजन क्या है एक ही कारण नहीं, कई सारे कारण होते हैं, गिनाया जा सकता है। एक उदाहरण में ऐसा दिखा गया है कि जब भगवान राम मनुष्य में नर वेश में लीला कर रहे थे और सीता जी की खोज में रो रहे थे, आपको क्या लगता है कि भगवान को पता नहीं था भगवान रोएंगे पत्नी के लिए? सब कुछ जानते हैं, उनको यह भी पता है कहाँ गई है, कैसे गई है, क्या हुआ है, फिर भी भगवान रो रहे हैं। तो जब भगवान रो रहे थे तो खाली मनुष्यों को शिक्षा देने के लिए एक बार माता पार्वती भगवान शिव के साथ उस रास्ते से जा रही थी। तो भगवान शिव ने प्रणाम किया, क्योंकि प्रभु आराध्य हैं, वो जानते हैं कि प्रभु किसी भी भेष में रहें, किसी भी रूप में रहें, भगवान भगवान हैं। वो चाहे चतुर्भुज में रहें, चाहे पालने में झूला झूलते रहें। सात दिन के थे तो भी कृष्ण भगवान थे, और सात साल के थे तो भी कृष्ण भगवान है, एक सौ पच्चीस साल के हैं वो तो भी वही भगवान है। उनकी स्थिति का वर्णन यहाँ पर किया जा रहा है कि भगवान कैसे अपरिवर्तित हैं, कैसे दिव्य हैं, अलौकिक हैं, और अल्प ज्ञान के कारण कैसे लोग गलतियां कहाँ करते हैं, और गलती करने के कारण ही हम भगवान से विमुखता का हमें सामना करना पड़ता है। उदाहरण में देखिए, भगवान शिव ने जब प्रणाम किया तो पार्वती को शंका हुई और उन्होंने कहा कि आप इस दशरथ पुत्र को प्रणाम कर रहे हैं। बोले, नहीं नहीं भगवान हैं। बोले तो पत्नी के लिए रो रहे हैं, कैसे भगवान हो सकते हैं? <laughs> राइट? उनके मन में शंका हुई। आज भी बहुत लोगों के मन में शंका होती है कि वो दशरथ पुत्र राम नहीं है, राम कोई और है। मूर्ख कहे के <laughs> कोई और है। शास्त्र बता रहा है कि दशरथ के पुत्र हैं, कौशल्या के पुत्र हैं, हा? कुछ जानता नहीं, गोबर गणेश कहीं कैसे ही खाली बोल देता है। <laughs> तो लोगों की ऐसी बुद्धि हो गई है, उनको भटका है, भगवान भगवान कोई नहीं है, एक शक्ति है चला रही है। अब शक्ति कौन है उसका ना पता नहीं, लेकिन शक्ति है दुनिया चला रही है। अरे पागल है, कृष्ण चला रहे हैं, उनकी व्यवस्था है, उनका सारा गीता में भगवान कह रहे हैं, भूमि रापो अनलो वायु खम मनोबुद्धिरेव च अहंकार इति में भिन्ना प्रकृति। इतना क्लियर कट के बोल रहे हैं भगवान, कह रहे हैं मैं तुम्हारा पिता, बोल रहे हैं हमारा पिता कोई और है। भगवान कह रहे हैं कि हम सर्वभूत बीज प्रदा पिता, मैं तुम्हारा बाप हूं, नहीं नहीं मेरा बाप कोई और है। ऐसे लोग ऐसे तमाम भगवान को पिता स्वीकार करने में उनको बड़ी कठिनाई है। उनको राधा रानी को अपनी माँ स्वीकार करने में कठिनाई है, लक्ष्मी को अपनी माँ स्वीकार करने में कठिनाई है। ये आसुरी विचार है, आसुरी सिद्धांत है, और यही इसलिए यहाँ पर अल्पज्ञानी कहा गया है। अल्पज्ञों को सुखदेव गोस्वामी ने खूब गाली दिया है, प्रभुपाद जी ने भी खूब डांटा है, रास्कल तक बोल दिया है। वैज्ञानिकों को बोलते हैं रास्कल नंबर वन, रास्कल समझते हो ना, बदमाश, ऐसे बोलते थे। पढ़े लिखे लोगों को बहुत गाली देते थे। <laughs> ज्यादा बदमाश ही लोग होते हैं। जैसे थोड़ा दो अक्षर ज्ञान हो जाए, कोई भगवान नहीं है, बेवकूफ कहेंगे। तो माता पार्वती ने जब शंका व्यक्त किया तो भगवान ने कहा कि देवी शंका व्यक्त करना ठीक नहीं है, अगर आपको इतनी शंका है तो आप जाकर परीक्षा ले लो कि भगवान है कि नहीं है। तो ये देवियां जो हैं कुछ मिस्टिक पावर होती है इनके पास, कुछ योग शक्ति तो होती है, इतने बड़े पोस्ट पे हैं, इतने बड़े महान पुरुष की पत्नी है, तो साधारण तो है नहीं। जब साधारण पत्नियां कुछ कर सकती हैं तो, तो बहुत बड़ी बात है।
एक बार अब हंस रहे तो बता ही देता हूँ, एक बार किसी टीचर ने पूछा कि पत्नी को संस्कृत में क्या कहते हैं, राइट? तो बोला कि पत्नी को संस्कृत नहीं, किसी भाषा में कुछ नहीं कह सकते। <laughs> वो पत्नी है, एनीवे वो तो लाइटर पार्ट है, पत्नी को कुछ नहीं कह सकते किसी भी भाषा में, कोई नहीं। एनीवे, तो माता पार्वती गई भगवान की परीक्षा लेने के लिए। जिस रास्ते से राम और लक्ष्मण गुजर रहे थे उसी रास्ते पर पार्वती जो है सीता का वेश बना के आई। उन्होंने सोचा कि अगर ये भगवान होंगे तो पहचान जाएंगे। अरे सीता, मैं तुमको कब से खोज रहा हूँ, तुम कहाँ गायब हो गए थे? देखो हम लोग रो रो कर हालत खराब हो गई और तुम पता ही नहीं, बिना बताए कैसे गायब हो जाती हो। अगर भगवान होंगे तो पहचान लेंगे और मनुष्य होंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे। जैसे ही माता पार्वती बिल्कुल हूबहू सीता का रूप बना करके सामने आई, भगवान ने देखा तो तुरंत हाथ जोड़ के प्रणाम किया, बोले माता इस जंगल में आप अकेले, भोलेनाथ कहाँ हैं? भोलेनाथ आप अकेले कैसे घूम रही हो? जैसे ही भोलेनाथ का नाम लिया, बोला अकेले, आप अकेले ऐसे, कलयुग तो अभी नहीं आया है, अकेले घूमने का टाइम नहीं आया अभी तक। ऐसे आजकल लोग अकेले ही घूम रहे हैं, राइट? एनीवे, पता नहीं भगवान ने कहा होगा नहीं कहा होगा, मालूम नहीं, लेकिन पोल खुल गई, पोल खुल गई वहां पे। माता पार्वती अदृश्य हो गई। योग शक्ति थी ही, अब सामना नहीं कर सकती ना, लज्जित होकर अदृश्य हो गई। इधर भगवान उस पेड़ के नीचे बैठ करके जप कर रहे थे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम। फिर भगवान भोलेनाथ के पास आई, सिर झुका करके बोले क्या हुआ, परीक्षा ले लिया? बोले नहीं, हम भी ऐसे प्रणाम करके आ गए जैसे आप <laughs> परीक्षा नहीं लिए। तो भगवान तो भगवान है, शिव जी तो जहाँ देखते रहते अपने तीसरे नजर से देखते रहते, उनका सीसीटीवी चालू ही था पूरा, वो देख ही रहे थे कहाँ पर क्या हो रहा है, सारा चीज देख रहे थे। तो बोले देखो देवी, अब तुम मेरे प्रभु के सामने सीता जी के भेष में जा चुकी हो, पत्नी का रूप बना चुकी हो, अब हम तुम्हें स्वीकार नहीं कर सकते। भगवान शिव ने परित्याग कर दिया है वहां पे, और फिर दूसरे जन्म में जाकर उनकी दूसरे दोबारा जन्म में दूसरे रूप में उनकी भेंट हुई है। तो मेरा कहने का तात्पर्य है कि भगवान को समझने में मुह्यंति यत सूर्यः, भगवान को समझने में देवता तक मोहित हो जाते हैं। कृष्ण लीला में आपने देखा है कैसे ब्रह्मा जी कंफ्यूज हुए, इंद्र कंफ्यूज हुए, राइट? तो हमें और आपको कंफ्यूज होने में कोई देर लगेगी क्या? लेकिन हमारे आप पास एक ही बड़ा है कि हमारे पास आचार्य हैं, इनका पांव पकड़ के रहोगे, इनके शरण में रहोगे तो कंफ्यूजन कम रहेगा। और नहीं तो भगवान की माया शक्ति ऐसी है ना, आप भक्ति करते रहोगे ना, एक दिन बोले कि माला टांग दो, बहुत हो गया, नहीं मिलने वाले भगवान। बाहर के लोग खुशी हैं और देखो उनका जीवन कितना बढ़िया है, आराम से खा पी रहे हैं, तुम चार बजे उठकर क्यों मर रहे हो?
ऐसा आपके मन में आ सकता है विचार, है कि नहीं? आया है क्या कभी? आया? झूठ मत बोलो। <laughs> है? अगर आता है तो सावधान हो जाओ। साव-, आप नहीं आते हैं? हाँ, आज के बाद सावधान हो जाना। माया बहुत टेस्ट करेगी। बोले देखो बाहर कितना वैरायटी खाना बन रहा है, इधर खाली खिचड़ी मिलती है। हाँ? देखो बढ़िया रोड पे कितने फूड स्टॉल लगे हैं, ये प्रभु जी लोगों ने सब मना कर दिया, तुम्हारे साथ बहुत चीटिंग किया, बहुत धोती किया, एक ड्रेस में लाके तुमको खड़ा कर दिया, राइट? सुपर ड्रेस, ये सब करेक्ट नहीं। अल्पज्ञ भगवान कहते हैं संत, तो अल्पज्ञ हमको नहीं होना चाहिए। सुंदर बुद्धि वाला, सुमेधा यजंति ही सुमेध सर। भगवान की पूजा कौन करेगा? जिसकी बुद्धि, जिसकी मेधा सुंदर है। यज्ञ संकीर्तन प्रायर यजंति ही सुमेध सर। कलयुग में भगवान की आराधना वही व्यक्ति कर पाएगा जिसकी मेधा बड़ी सुंदर है। और सुंदर मेधा, सुंदर बुद्धि यह कब मिलती है पता है? पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार मिलती है। कर्मानुसारिणी बुद्धि होती है। सबके पास यह बुद्धि नहीं आ सकती। या तो प्रभुपाद जी ने कृपा किया है कि हम लोग थोड़ा ये सब कर पा रहे हैं, नहीं तो हमारी बुद्धि तो गोबर ही है सबकी, राइट? हम सब वहीं से आए हैं। तो इस दृष्टि से हमें इन सब चीजों के प्रति अतीव सम्मान का भाव रखना चाहिए। सुंदर आ, सम्मान का भाव रखो कि यह जो अमूल्य रत्न हमें भक्ति का मिला हुआ है ना, यह भले लोगों को बहुत तपस्या करनी पड़ती थी तब जाके मिला है। प्रहलाद महाराज, ध्रुव महाराज जब तपस्या कर रहे थे तो उन्होंने खाना पीना सब छोड़ दिया था। पांच साल के थे तो अपने मदर फादर की सिटी कानपुर छोड़कर मथुरा में जाकर तपस्या खूब किया है। तपस्या के बाद उन्हें जो ज्ञान प्राप्त हुआ है ना, उसको सजो के रखा है। उसी प्रकार से हम लोगों ने भी कहीं न कहीं कुछ न कुछ किया होगा या किसी न किसी जन्म में कुछ पुण्य हुआ होगा। आज हम लोगों को भक्ति को इतना हल्के में लेना यह अपने आप में एक अपराध है। इस अपराध के कारण हम भक्ति से वंचित भी हो सकते हैं। हमारे जो बेंगलोर के प्रभु जी लोग हैं बताते हैं, हमने कई बार सुना है, don't take it for granted. हाँ मिल तो रहा है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, रोज ही तो खाना मिलता है, रोज ही खिचड़ी तो मिलती है, रोज ही दर्शन मिल रहा है। तो जैसे ही यह वैष्णव क्या है, प्रभु जी तो रोज घूमते रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इन सब चीजों का जो महात्म है हमारे जीवन में वह बहुत दुर्लभ है। भक्ति को सुदुर्लभा कहा गया है। सुदुर्लभा, भगवान आपको सब कुछ दे सकते हैं, लेकिन भक्ति इतना आसानी से नहीं देते, इतना आसानी से नहीं देते। भक्ति मतलब भक्तों का संग, हरि कथा। आपको बताया ना कि करोड़ों काम छोड़कर हरि कथा हमको मिलती है। इस घोर भयानक जंगल ऑफ अहमदाबाद, अहमदाबाद इस घोर भयानक जंगल में, इस बंजर भूमि पर बैठ करके इतने सुंदर वातावरण में इतनी अच्छी भगवान की कथा, भक्तों का संग, प्रसाद, आपको क्या लगता है किसी जन्म का कोटि सुदुर्लभ है, कई जन्मों का पुण्य हुआ होगा तब जाकर मिला है, अन्यथा सुदुर्लभ, अन्यथा उपलब्ध नहीं है, उपलब्ध नहीं है। तो उस दृष्टिकोण से हमें नम्रता और सतर्कता दोनों रखनी चाहिए, विनम्रता भी रखनी चाहिए और सतर्क भी रहना चाहिए कि कहीं यह खो न जाए। भक्तों से दूर चले जाना यह दुर्भाग्य है। किसी चीज में आसक्ति बढ़ जाना, अचानक भक्तों की निंदा करना शुरू कर देना, दोष निकालना शुरू कर देना, तो इससे एक नुकसान ये होता है कि हम अगर ऑथराइज्ड नहीं हैं, हमारे अधिकार में नहीं है, तो बिना मतलब के हम चीज़ों को ठीक करने की कोशिश न करें। या साधकों के मार्ग में यह अनिवार्य चीज़ें हैं, क्योंकि हमारी बुद्धि हमेशा ठीक करने की ना, आर्डर हुक्म चलाने की हमारी आदत है ना, हमने घर में चलाया है, दुनिया में चलाया है, लेकिन यहाँ पर हम हुक्म चलाने नहीं आए, यहाँ हम आर्डर स्वीकार करने आए हैं। प्रभु कोई आज्ञा, कुछ, कुछ सेवा हो तो बताइए, राइट। सेवा अधिकार दिए कर निज, तुलसी महारानी की बात है ना, तो हमें सेवा का अधिकार मिलना चाहिए और उस सेवा का अधिकार पाने के लिए आप हमें अपनी दासी बना के रखिए। वास्तव में दासी ऐसा मत सोचे कि माता जी दासी हैं, हम सभी दासी हैं। अब बोले कि प्रभु उल्टा क्या हो गया? नहीं नहीं नहीं, भगवान की दृष्टि में सारे जीव क्या हैं? स्त्रियां हैं। एक पुरुष खाली भगवान ही है, एकमात्र परम पुरुष वही है। तो उस दृष्टि से हम सारे क्या हैं? उनके दासी हैं। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की, श्री राधा माधव भगवान की, ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की।